जय हिंद दोस्तों, क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बता देता हूं। देखिए 4th semester, ठीक है, BA 4th semester की क्लास शुरू हो गई है दोस्तों 2024 मिशन के लिए, ठीक है। तो आप जितने भी लोग हैं सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाइए, काफ़ी ज़बरदस्त तैयारी करने वाले हैं, ठीक है। देखिए ये मैं इस आज के क्लास में पुराना पेपर कराने वाला हूँ, ठीक है। देखिए BA 4th semester जिसका एग्जाम 2023 में हुआ था, 2024 में भी आपके कई सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे इस प्रश्न पत्र से। कैसे मिलेंगे सर? देखिए इसमें टोटल 40 प्रश्न है, ठीक है। डीडीयू विश्वविद्यालय का यह पेपर है, दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय ए ए सी 203, ठीक है। Ancient history यानी prachin itihas, पेपर का नाम है आपका society and state of ancient India, ठीक है। दोस्तों क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से कम से कम आपके 10 से 15 प्रश्न ऐसे होते हैं जो रिपीटेड होते हैं, ठीक है। हर साल रिपीट होते हैं 10 से 15 प्रश्न। तो आज इस क्लास में 40 प्रश्न हल करेंगे। सेकंड क्लास में भी, अ, जल्द ही आपके कई सारे प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। क्लास प्रॉपरली तरीके से शुरू होने वाली है, ठीक है। तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, देखते हैं इसमें, अ, कौन-कौन से प्रश्न ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। BA 4th semester ancient history, prachin itihas। prachin itihas में दोस्तों जो एडमिट कार्ड पर आपका पेपर का नाम लिखा होता है society and state of ancient India, ठीक है। ये एडमिट कार्ड पे आपके पेपर का नाम लिखा रहता है। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज का पहला प्रश्न आपका इसमें क्या पूछा है। देखिए इसी तरह से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है, इससे बाहर कुछ नहीं आता है। देखिए पहला प्रश्न आपका इसमें पूछा है, ऋग्वेद में वर्णित है। ऋग्वेद में दोस्तों वर्ण वर्णित है, ठीक है, वर्ण जाति के बारे में वर्णित है ऋग्वेद में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका क्या है। प्रश्न नंबर 2 आपका इसमें पूछा है दोस्तों, किसने कहा स्त्री स्वतंत्र नहीं है? पाणिनि ने कहा था, भास ने, मनु ने या फिर कौटिल्य ने? तो दोस्तों यह कहे थे आपके मनु ने, ठीक है, मनु ने कहा था दोस्तों स्त्री स्वतंत्र नहीं है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर 3 आपका पूछा है दोस्तों, संयुक्त परिवार की कौन सी विशेषताएं हैं? संयुक्त प्रकार की जो विशेषताएं होती है दोस्तों बृहत आकार की होती हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, देखिए प्रश्न नंबर 4 आपका पूछा है दोस्तों, कौन सा विवाह सर्वोत्तम था, ठीक है। Which one of the best form of marriage, यानी कौन सा विवाह सर्वोत्तम था दोस्तों? तो ब्रह्म विवाह सर्वोत्तम था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका इसमें। प्रश्न नंबर 5 आपका पूछा है दोस्तों, वर्ण शब्द का अर्थ है वर्ण करना, ठीक है, वर्ण शब्द का अर्थ है वर्ण करना। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 6 देखेंगे आपको क्या पूछा है, वर्ण व्यवस्था में वैश्य का स्थान था, तीसरा स्थान था। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका, ठीक है। वर्ण व्यवस्था में दोस्तों वैश्य का कित-, कौन सा स्थान था? तीसरा स्थान था। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं। प्रश्न नंबर सात क्या पूछा है? प्रश्न नंबर सात है दोस्तों, जाति व्यवस्था के उद्भव में प्रजाति विभेद का कारण माना, तो हर्बर्ट रिजले ने माना, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट लगता है मुझे, ये आएगा 2024 के परीक्षा में, ठीक है। आपको परीक्षा भी जल्दी शुरू हो जाएगा, ठीक है। जाति व्यवस्था के उद्भव में प्रजाति विभेद का कारण माना था हर्बर्ट रिजले ने। सातवें का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर आठ आपका पूछा है दोस्तों, जाति शब्द की व्युत्पत्ति मानी जाती है, यानी जाति शब्द की उत्पत्ति मानी जाती है जन धातु से मानी जाती है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं। प्रश्न नंबर नौ क्या पूछा है? प्रश्न नंबर नौ पूछा है, वाय शब्द का प्रयोग हुआ है, जुलाहा में हुआ है भैया, ठीक है। वाय शब्द का प्रयोग कहाँ हुआ है? जुलाहा में। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर दस आपका पूछा है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये प्रश्न आएगा हंड्रेड परसेंट दो हज़ार चौबीस में, ठीक है। आश्रम व्यवस्था का सही क्रम है, आश्रम व्यवस्था का सही क्रम है ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास, ठीक है। याद रखिएगा ये हंड्रेड परसेंट आएगा दो हज़ार चौबीस में, ठीक है। आश्रम व्यवस्था का सही क्रम क्या है? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह देखते हैं आपका क्या पूछा है। संन्यासी कहा जाता था तो परिव्राजक कहा जाता था, ठीक है, परिव्राजक कहा जाता था संन्यासी को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर बारह आपका क्या पूछा है, निम्न में धर्म के तीन स्कंध में सम्मिलित नहीं है, तो हिंसा, ठीक है। धर्म के तीन स्कंध रूप में कौन सा सम्मिलित नहीं है? हिंसा सम्मिलित नहीं है दोस्तों। सत्य, ब्रह्मचर्य और यज्ञ, ये क्या है? ये तीन स्कंध है दोस्तों, जो धर्म के तीन स्कंध है ये शामिल है, बाकी हिंसा शामिल नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर तेरह देखते हैं आपका क्या पूछा है, what is the correct number of sanskar, ठीक है, संस्कारों की संख्या है, तो संस्कारों के कुल सोलह संख्या होते हैं दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। ये प्रश्न लगभग हर एग्जाम में पूछता है, ठीक है, रिपीट होंगे जरूर ये सभी प्रश्न, तो ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर चौदह आपका पूछा है, महर्षि व्यास के अनुसार धर्म क्या है? According to the Maharshi Vyas what is the dharma, तो धारण करना, ठीक है, to contain. Option number C correct है आपका। प्रश्न नंबर पंद्रह देखेंगे आपका क्या पूछा है, समावर्तन संस्कार का आयोजन कब होता था? शिक्षा की समाप्ति पर होता था दोस्तों, ठीक है। समावर्तन संस्कार का आयोजन शिक्षा की समाप्ति पर होता था, ठीक है। Where was the Samavartan Sanskar preform preformed, तो ये क्या होता था? After end of education. Option number B correct है आपका, ठीक है दोस्तों। प्रश्न नंबर सोलह आपका पूछा है दोस्तों, which one of the following is purushartha, निम्नलिखित में से पुरुषार्थ है। तो दोस्तों धर्म क्या है हमारा? पुरुषार्थ है, ठीक है। पुरुषार्थ कितने प्रकार के होते हैं भैया? पुरुषार्थ चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? धर्म, ठीक है, लिख, मैं लिख देता हूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा। धर्म, अर्थ, ठीक है, ये पूछा जाएगा हंड्रेड परसेंट, एक सौ बीस परसेंट गारंटी है, ये प्रश्न आएगा आपका, ठीक है। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये क्या है भैया? ये क्या है? पुरुषार्थ है, ठीक है। पुरुषार्थ के चार, पुरुषार्थ के चार होते हैं, शास्त्रों के मुताबिक पुरुषार्थ चार प्रकार के होते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ठीक है। याद रखिएगा, ये 120% गारंटी है दोस्तों, ये प्रश्न आएगा तो आएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर सत्रह आपका पूछा है, सोलह संस्कार में सम्मिलित नहीं है, तो नामकरण सम्मिलित है, विवाह भी सम्मिलित है, गर्भाधान भी सम्मिलित है, मोक्ष नहीं सम्मिलित है भैया, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका, सोलह संस्कारों में मोक्ष सम्मिलित नहीं है। चलिए प्रश्न नंबर अट्ठारह आपका देखते हैं क्या है। प्रशस्त विवाह प्रकार नहीं है, किसका प्रकार नहीं है भैया प्रशस्त विवाह? तो दोस्तों ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, प्रजापत्य और आर्ष, ये चारों क्या हैं? प्रशस्त विवाह के प्रकार हैं, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, एग्जामिनर, अ, टाइपिंग में गलती कर देते हैं, ठीक है, तो ये प्रश्न ही आपका गलत था, ठीक है। अट्ठारहवां नंबर प्रश्न आपका गलत पूछा था इसमें। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर उन्नीस आपका पूछा है दोस्तों, विद्यार्थी जीवन की समाप्ति पर संस्कार होता है, यानी जब विद्यार्थी जीवन समाप्त करते हैं दोस्तों, खत्म होता है एजुकेशन हमारा, तो उस समय कौन सा संस्कार होता है? तो समावर्तन संस्कार होता है। ये हंड्रेड परसेंट आएगा जरूर, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर साल पूछता है, याद रखिएगा, ठीक है। विद्यार्थी जीवन की समाप्ति पर संस्कार कौन सा होता है? समावर्तन। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर बीस आपका पूछा है दोस्तों, हिंदू मैरिज इज, यानी हिंदू विवाह है तो एक धार्मिक संस्कार है, ठीक है, ये हंड्रेड परसेंट आएगा दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के पेपर होते हैं दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न है आपका, अनुलोम विवाह है, ठीक है, what is anulom marriage? तो इसमें दोस्तों अंतरजातीय विवाह है, ठीक है, जिसे क्या बोलते हैं? Inter caste marriage. Option number A correct है दोस्तों, ठीक है, यानी एक उच्च जाति का एक निम्न जाति के साथ जो विवाह करते हैं उसे अंतरजातीय विवाह कहते हैं, ठीक है, inter caste marriage. Option number A correct है, अनुलोम विवाह। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है।
प्रश्न नंबर बाईस आपका पूछा है दोस्तों, ऋग्वेद में पत्नी मानी गई है। तो ऋग्वेद में पत्नी को दोस्तों घर, सामग्री और यज्ञकर्ता ये सभी माना जाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर तेईस है दोस्तों आपका, इसमें पूछा है वैदिक कालीन विदुषी महिला थी, यानी वैदिक काल में विदुषी महिला कौन थी दोस्तों? अपाला, गार्गी, मैत्री, ये तीनों थी भैया, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है, उपरोक्त सभी। चलिए प्रश्न नंबर चौबीस देखते हैं आपका क्या है। प्राचीनतम शिक्षा का केंद्र था, बताइए। जो प्राचीन सबसे, हालांकि सभी विश्वविद्यालय है, लेकिन पूछा है प्राचीनतम शिक्षा का केंद्र था, तो तक्षशिला विश्वविद्यालय दोस्तों प्राचीनतम शिक्षा का केंद्र था, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखेंगे इसे। चलिए अगला प्रश्न है आपका, प्रश्न नंबर पच्चीस है, वैदिक कालीन गुरुकुल शिक्षा पद्धति में विद्यार्थी को शिक्षा दी जाती थी, तो मौखिक रूप से दी जाती थी भैया, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका, मौखिक रूप से शिक्षा दी जाती थी वैदिक कालीन गुरुकुल में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका है, प्रश्न नंबर छब्बीस है, अज्ञानता अंधकार के समान है, ऋग्वेद में यह कहा गया भैया, ठीक है। अज्ञानता अंधकार के समान है, किसमें कहा गया है? ऋग्वेद में। चलिए अगला प्रश्न आपका सत्ताईस नंबर प्रश्न आ गया, यत्र नार्यस्तु पूजयन्त रमन्ते तत्र देवता उल्लिखित है, यह किस वेद में उल्लिखित है भैया? तो यह आपका मनुस्मृति में उल्लिखित है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, प्रश्न नंबर अट्ठाईस है, ब्रह्मा के मुख से किस वर्ण की उत्पत्ति हुई थी? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ब्राह्मण शब्द की उत्पत्ति हुई थी। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर उनतीस आपका पूछा है दोस्तों, वैदिक काल में कितने प्रकार के वर्ण थे? तो वैदिक काल में चार प्रकार के वर्ण थे। अच्छा सर ये बताइए कि जब चार प्रकार के थे वैदिक काल में वर्ण, तो कौन-कौन से प्रकार थे? तो चार प्रकार थे भैया आपके, मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। देखिए पहले नंबर पर आते थे आपके ब्राह्मण, कौन से आते थे? ब्राह्मण पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे आपके आते थे क्षत्रिय, कौन से थे? क्षत्रिय आते थे दूसरे नंबर पे, ठीक है। तीसरे नंबर पे आते थे वैश्य, ठीक है, वैश्य आते थे। चौथे नंबर पर आते थे भैया आपके शूद्र, ठीक है, चौथे नंबर पर आते थे शूद्र। वैदिक काल में चार प्रकार के वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। 120% गारंटी है दोस्तों, ये प्रश्न आएगा तो आएगा, 100% आएगा, ठीक है। इस प्रश्न को काफ़ी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा और मैं काफ़ी अच्छे से तैयारी भी कराऊंगा, ठीक है, तो हमसे ज़रूर जुड़िएगा दोस्तों। चलिए प्रश्न नंबर तीस देखते हैं आपका क्या पूछा है। जाति का अर्थ है, द मीनिंग ऑफ जाति इज, जाति का अर्थ होता है जन्म, ठीक है। आप जिस जाति में जन्म लेंगे उसी से आप जुड़े रहेंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर इकतीस आपका पूछा है दोस्तों, तीसरा पुरुषार्थ है, द थर्ड पुरुषार्थ इज. तो मैंने अभी आपको ऊपर पढ़ाया दोस्तों, पुरुषार्थ कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं। सर जी ने बताया चार प्रकार के कौन कौन से, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष है। तो धर्म हो गया पहले नंबर पे, धर्म अर्थ, अर्थ हो गया दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पर आपका काम है, चौथे नंबर पर आपका मोक्ष है, ठीक है। तो तीसरे नंबर पर क्या है हमारा, काम है, ठीक है। तीसरा पुरुषार्थ कौन सा है, काम। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष पुरुषार्थ चार प्रकार के होते हैं। देखिए इसी से दोस्तों, ठीक है, जो मैंने ये ऊपर आपको प्रश्न बताया है ना, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष पुरुषार्थ से, इससे दोस्तों कई सारे प्रश्न आपके टॉपिक में पूछेगा, ठीक है। घुमा फिरा के कई सारे प्रश्न पूछता है, तो बहुत ध्यानपूर्वक पढ़िएगा और काफ़ी अच्छे से मैंने पढ़ा भी दिया है आपको, ठीक है। इसमें से कई सारे प्रश्न आपके आएंगे एग्जाम में, ठीक है दोस्तों। चलिए बत्तीस नंबर प्रश्न है आपका, भारतीय समाज में कितने प्रकार के पुरुषार्थ हैं? तो भारतीय समाज में दोस्तों कुल चार प्रकार के पुरुषार्थ हैं, ठीक है। कौन कौन से, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, प्रश्न नंबर तैंतीस क्या है आपका, किस साहित्य में सर्वप्रथम चारों आश्रम का उल्लेख है? तो जाबालोपनिषद में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर चौंतीस आपका पूछा है दोस्तों, त्रिवर्ग हैं, त्रिवर्ग कौन है भैया, धर्म, अर्थ और काम क्या है, ये त्रिवर्ग है। देखिए इससे रिलेटेड कई सारे प्रश्न आपके पूछ चुका, ठीक है। मैं जो बोल रहा हूँ दोस्तों बहुत ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, ठीक है। इससे कई सारे रिलेटेड प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे, काफ़ी अच्छे से मैं पढ़ाऊँगा, ठीक है। चलिए पैंतीस नंबर प्रश्न आपका क्या है, प्राचीन भारत में कितने प्रकार के विवाह थे? तो प्राचीन भारत में आठ प्रकार के विवाह थे। सर जी ये बताइए, जब आठ प्रकार के विवाह थे तो कौन-कौन से विवाह थे ये भी बता दीजिए। देखिए पहले नंबर पर आपका था ब्रह्म विवाह, ठीक है। पहले नंबर पर कौन आता था, ब्रह्म विवाह पहले नंबर पर आता था। दूसरे नंबर पर आता था आपका दैव विवाह, कौन सा भैया, दैव विवाह आता था। तीसरे नंबर पर आपका आर्य विवाह आता था, कौन सा विवाह, आर्य विवाह तीसरे नंबर पर आता था। चौथे नंबर पर आपका आता था प्रजापत्य विवाह, ठीक है, प्रजापत्य विवाह, ठीक है, प्रजापत्य विवाह आता था दोस्तों। और पांचवें नंबर पर क्या आता था आपका, पांचवें नंबर पर आता था, यहाँ मैं लिख देता हूँ, रुकिए मैं फिर से लिखता हूँ, ठीक है। पांचवें नंबर पर आपका आता था असुर विवाह, ठीक है। कौन सा विवाह आता था, असुर विवाह आपका पांचवें नंबर पर आता था। छठे नंबर पर आपका आता था गंधर्व विवाह, कौन सा भैया, गंधर्व विवाह। सातवें नंबर पर आपका कौन सा आता था, राक्षस, ठीक है, राक्षस विवाह आता था आपका सातवें नंबर पर। आठवें नंबर पर आपका आता था पिचास विवाह, ठीक है, पिचास विवाह, ठीक है, पिचास विवाह आता था आपका आठवें नंबर पे, ठीक है। उम्मीद है साथियों आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। प्राचीन भारत में दोस्तों आठ प्रकार के विवाह होते थे, ब्रह्मदेव, आर्य, प्रजापति, असुर, गंधर्व, राक्षस और पिचास, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। छत्तीस नंबर प्रश्न है आपका, प्रथम महायज्ञ था। तो प्रथम महायज्ञ कौन था भैया? तो ब्रह्मयज्ञ क्या है? प्रथम महायज्ञ था। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका, ठीक है। चलिए सैंतीस नंबर प्रश्न है, सबसे प्राचीन ब्राह्मण साहित्य कौन सा है? तो वेद क्या है? सबसे प्राचीन ब्राह्मण साहित्य है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर अड़तीस देखेंगे, थर्टी एट है, मनुस्मृति कब लिखी गई? मतलब मनुस्मृति दोस्तों किसके शासनकाल में लिखी गई थी? तो शुंग काल में लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर थर्टी नाइन है, उनतालीस नंबर, इनमें से कौन ऋण नहीं है? तो दोस्तों मैत्री क्या है? मैत्री ऋण नहीं होता है, बाकी देव ऋण, ऋषि ऋण, पितृ ऋण होता है, मैत्री ऋण किसी प्रकार का नहीं होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। चलिए प्रश्न नंबर चालीस है आपका, फोर्टी नंबर प्रश्न है, चातु वर्ग है। चातु वर्ग क्या है भैया? तो पुरुषार्थ क्या है हमारा? चातु वर्ग है, ठीक है। कौन कौन सा? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ठीक है। देखिए इससे आपके कम से कम मैंने जहाँ तक मुझे उम्मीद है चार से पाँच प्रश्न आपके पूछ चुका है पुरुषार्थ से, ठीक है। तो इसी तरह से प्रश्न पूछेगा दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्लास थी और मैं आपको एक जिम्मेदारी देता हूँ इस क्लास को शेयर करने की, ठीक है। इस क्लास को व्हाट्सएप पर शेयर ज़रूर करिएगा, एक ही दोस्त को शेयर करिएगा लेकिन ज़रूर शेयर करिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। और आपसे रिक्वेस्ट भी है, शेयर ज़रूर करिएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, आप लोग आइडिया भी लगा सकते हैं किस तरह से प्रश्न पूछेगा, काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने बताया भी है। और हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, काफ़ी अच्छी अच्छी क्लासें आती हैं, महासंग्राम क्लासें आती हैं आपकी एग्जाम से पहले, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों जल्द ही नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।